हेडाइस व्लेकम बेग टो माय न्यू बीलॉग तो डॉट सभिलु मैं झाय साथ करती हूं आप सभी लोग में असलुट होग तो आपके मुझे बहुत सारे कमेंटा बहुत हैएं में पड़ते थक जारहे ह zwischenमेट तो तो सभी का यही कहना है कि मैं अपने बालों में क्या लगाते हूं जिससे की मेरे बाल यतने घने हैं लंबे हैं और मैं कैसे इन बालों की कियर करती हूं तो आठ मैं आपके लिए लेकर के हाई हुए एक पावर्फुल टॉनर जिससे आप अपने बालों की ग्रोध को भी बढ़ाएंगे और जो आपके बाल जड़ रहे हैं आपके नए बाल आना स्टार्ट हो जाएंगे इस टॉनर को लगा के वह भी नॉर्मल जो घर की चीजे होती हैं जिसे हम खाने पीने में इस्तमाल करते हैं उससे मैं एक पावर्फुल टॉनर बनाने वाली हूं जो मैं अपने बालों में अथ कि वीडियो में इन बालों को लंभा घना काला रखने के लिए मुझे बहुत सारी मेंनत करने पड़ती है घर पर घर का काम करना पड़ता है जैसे कि आम मेरे बलॉग में देख यह इन को बिढ़ुत है ने青न को बेदर बेंटल के संद फटस ऐन को ब救 chem तब जागर के हम एक अच्छी स्क्रीन और अच्छे बाल पा सकते हैं तो बाल मेरे लंबे हैं तो इनकी कियर तो करनी पड़ते हैं बिना कियर किये हुए कोई भी चीद हमें नहीं मिल पाते हैं जो हमारे बालों को नैचरली पोसर्ड देशते हैं वो चीज़ें आपको अपने बालों अपने हाइड से भी लंबे बाल कर सकते हैं तो देख सकते हैं मेरे बालों की लेंद तो कहां से कहां पहुंचते हैं और मुझे समालना मुश्किल हो जाता है और मैं काटना नहीं चाहती यही मेरी पहचान है इसलिए मैं इनको काटना नहीं चाहती मुझे अपने बा बनाना सैनथ लगती है आपको तिप्स भी बताती हूंहें आपको ब्ढ़ाने के लिए बालों को बढ़ाने के लिए और कौन को चीज raising करनी चाहिंए यह में आपके साथ स्यार करते हूं ! तो चलिए टॉनर बनाना स्टार्ट करते हैं तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ले रखे हैं चावल यानि की राइस तो आपको राइस ले लेने हैं अपने बालों के अगॉर्डिक जितने लंबे आपकी बालों की लेन थे हैं तो उस इसाब से आपको लेना है उतनी क लेत को बढ़ाने में मदद करता है और इसमें जो आपके बालों को म Penis करने में मिलत करती है और बालों को healthy बनाता है तरिके से के छामाल खाने से इंसान की healthy मोटास बढदा जाता है उसी तरीके देती बल्स में काम करता है आपको इसे चूले पर रख देना है साप पानी में फिर उसमें आपको दो टी वेक्स डाल देना है यानि की ग्रीन टी के दो वेक्स डाल देना है और कुछ ले लेने हैं आपको आउला जो मैंने घर पर सुखाए थे तो जब आउले का सीजन होता है मैं सुखा करके लग देती हूं तो इसमें आपको डाल देना है आउले से हमारे बाल मजबूत होते हैं घने होते हैं काले होते हैं आउला बहुत ही बेस्ट है बालों के लिए और ग्रीन टी से हमारे बाल हेल्दी होते हैं और बालों का जढ़ना कम हो जाता है बाल मुलाइम होते हैं और डेंट्रेप की समस्या कम हो जाती है तो यह आउला अच्छे से पग गया है अभी चावल पगने में टाइम है तो हलके से इसको हम पका लेंगे हलकी आच में इसको पकाना है और ज्यादा गैस को नहीं बढ़ान काच की गिलास ले लेनी है और उसमें आपको इसको चान लेना है अच्छे से आपको इसका पानी चान लेना है जो भी टॉनर है इसे चान लेना है यह टॉनर यहां पर मैंने तैयार कर लिया है तो अब हम इसको ठंडा होने देंगे जब यह थोड़ा सा गुन-गुना रह ज दो प्रश्य वहां कि दो सकते हैं अब हमको चौथी चीज इसमें एंड़ करोंति है रोजमेरी इसमें डाल देना है आपको आपको यह कहीं से फीर ओन लाइन भी पर्टेश कर लेना है तो रोज्मेरी के कुछ बूद है जिस हिसाब से आपने टॉनर बनाया है दिस हिसाब से लंबे बाल है उस हिसाब से आपको ले लेना है तो चार-फ़ांच बूद मैंने इसमें रोज-मेरी के मिक्स कर दिये हैं तो इसको हाम लगा सकते है आप एक दिन भर लगा करके भी इसको रख सकते हो इससे कोई problem नहीं होती है आप बाहर भी जा सकते हो इसको बना करके अब मैं इससे एक इस्प्रे बोतल में डालूंगी इस तरीके से इस्प्रे बोतल में डाल लेना है आपको भी और उसके बाद आपको अपने सूखे बालों में इसे अपलाए करना है तो इस तरीके से आपको इसे अपलाए करना है इसको गुन-गुना ह तो मैं अपने बालों में लगाएं तो मेरे बालों करती है तो इस तरीके से में लगा लूंगी पूरा अगर आपके बाद इस प्रे बोतल नहीं है तो आप नॉर्मल कोटन से भी इसे लगा सकते हैं अपने बालों की पूरी रूट्स पर पूरे जर पर लगा सकते हैं तो आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजिए सेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्स सब्सक्राइब कीजिए और लोगों के साथ भी सेयर करिए इसी तरह के के यह टिप से देखने के लिए हैं